नमस्कार, vision IAS के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें और इस अंक के साथ मैं हूं दिव्या तोमर। इस अंक की सबसे पहली खबर कोविड आपदा से जुड़ी है। केंद्र ने राज्य आपदा मोचन निधि के लिए 8,873 करोड़ रुपए स्वीकृत किए हैं। ये वर्ष 2021-22 के लिए राज्य आपदा मोचन निधि के केंद्रीय हिस्से की प्रथम किस्त है। इसे सामान्य नियत समय से पहले ही जारी कर दिया गया है। केंद्र ने कहा है कि राज्य कोविड 19 रोकथाम उपायों के लिए 50 प्रतिशत तक राशि का उपयोग कर सकते हैं। इसका उपयोग ऑक्सीजन उत्पादन, वेंटिलेटर आदि की लागत को पूर्ण करने के लिए किया जा सकता है। आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के तहत किसी भी अधिसूचित आपदा के दौरान बचाव और राहत व्यय को पूरा करने के लिए राष्ट्रीय स्तर पर राष्ट्रीय आपदा मोचन निधि और राज्य स्तर पर राज्य आपदा मोचन निधि के गठन का प्रावधान किया गया है। वर्ष 2018 से एसडीआरएफ में केंद्र सरकार ने अपना योगदान 90 प्रतिशत तक बढ़ा दिया है और सभी राज्यों का योगदान 10 प्रतिशत सुनिश्चित किया गया है। इसे वित्त आयोग की अनुशंसा के अनुसार दो समान किश्तों में जारी किया गया है। एसडीआरएफ का उपयोग केवल पीड़ितों को तत्काल राहत प्रदान करने के लिए किया जाएगा। एसडीआरएफ के तहत शामिल आपदाएं हैं चक्रवात, सूखा, भूकंप, आग, बाढ़ आदि। पिछले वर्ष गृह मंत्रालय ने एसडीआरएफ के तहत सहायता प्रदान करने के उद्देश्य से कोविड 19 को अधिसूचित आपदा के रूप में स्वीकार किया था। इसके अलावा राज्य सरकारें ऐसी स्थानीय आपदाओं के लिए 10 प्रतिशत तक धन का उपयोग कर सकती हैं जो अधिसूचित आपदाओं की सूची में शामिल नहीं हैं। अगली खबर आपदा प्रबंधन से संबंधित है। सार्वजनिक भवनों के लिए अग्नि सुरक्षा विनियम। हालिया दिनों में भारत के कई स्थानों पर अस्पतालों में आग लगने की घटनाएं घटित हुई हैं। राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो के अनुसार वर्ष 2019 में वाणिज्यिक भवनों में लगने वाली आग के कारण 330 लोगों की मृत्यु हुई है। इसमें विद्युतीय फॉल्ट को अग्नि के प्रमुख कारण के रूप में उद्धृत किया गया है। साथ ही ये माना गया है कि राज्य सरकारें सुरक्षा कानून बनाने, निरीक्षण करने और सार्वजनिक भवनों को आधुनिक तकनीक से युक्त करने में भी शिथिल रही हैं। आइए अब जानते हैं अग्नि सुरक्षा से निपटने के तंत्रों के बारे में। अग्निशमन सेवा राज्य सूची का विषय है और इसे अनुच्छेद 243 डब्ल्यू के तहत संविधान की बारहवीं अनुसूची में नगरपालिका के एक कार्य के रूप में शामिल किया गया है। भारत की राष्ट्रीय भवन संहिता का भाग चार उन डिजाइनों और सामग्रियों के लिए विनिर्देशों और दिशा निर्देशों से संबंधित है जो विनाशकारी आग के खतरे को कम करते हैं। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण ने अस्पतालों सहित सार्वजनिक भवनों में अग्नि सुरक्षा की आवश्यकता को निर्धारित किया है। पिछले वर्ष उच्चतम न्यायालय ने सभी राज्यों को कोविड 19 के लिए नामित अस्पतालों का अग्नि सुरक्षा ऑडिट करने के निर्देश दिए थे। राज्यों और संघ शासित प्रदेशों को अपने संबंधित स्थानीय भवन उपनियमों को अद्यतित करने तथा model maintenance of fire and emergency services bill 2019 के साथ संरेखित करने के लिए निर्देशित किया है।
अगली खबर जलवायु परिवर्तन से संबंधित है। एक हालिया अध्ययन के मुताबिक जलवायु परिवर्तन से पिघलते हिमनदों की वजह से 90 के दशक के बीच से पृथ्वी के अक्ष की अवस्थिति में परिवर्तन हो रहा है। पृथ्वी का अक्ष वो रेखा है जिस पर पृथ्वी घूर्णन करती है और इस पर घूर्णन करते हुए सूर्य के चारों ओर परिक्रमण करती है। जिन बिंदुओं पर अक्ष पृथ्वी की सतह को प्रतिच्छेदित करता है, वे भौगोलिक रूप से उत्तर और दक्षिणी ध्रुव कहलाते हैं। ध्रुवों का स्थान निश्चित नहीं है, इसलिए अक्षों की गति करने पर ध्रुव भी गति करते हैं और इस गति को ध्रुवीय गति कहा जाता है। साधारण तौर पर ध्रुवीय गति जलमंडल, वायुमंडल, महासागरों या ठोस पृथ्वी में होने वाले परिवर्तनों के कारण होती है, लेकिन अब जलवायु परिवर्तन से भी भौगोलिक ध्रुव स्थानांतरित हो रहे हैं। नए अध्ययन के अनुसार 1990 के दशक से जलवायु परिवर्तन के कारण अरबों टन हिमनदीय बर्फ महासागरों में पिघल रही है। ये पृथ्वी के ध्रुवों का नई दिशाओं में स्थानांतरण का कारण बना हुआ है। 1990 के दशक से जलमंडल में परिवर्तन की वजह से उत्तरी ध्रुव एक नई पूर्वाभिमुख दिशा की ओर स्थानांतरित कर रहा है। हालाँकि इस परिवर्तन से दैनिक जीवन प्रभावित होने की संभावना नहीं है, लेकिन ये दिन की अवधि में कुछ मिली सेकंड का बदलाव कर सकता है। ध्रुवीय गति ध्रुवीय भ्रमण से अलग है, जहां पृथ्वी की सतह पर चुंबकीय ध्रुव भूगर्भीय काल के माध्यम से भ्रमण करते हैं। अगली खबर अवसंरचना क्षेत्र से। सरकार ने आने वाले दो वर्षों में 15 लाख करोड़ रुपए लागत की सड़क निर्माण योजनाओं का लक्ष्य निर्धारित किया है। आर्थिक विकास के लिए एक सुदृढ़ परिवहन अवसंरचना आवश्यक होती है, इसलिए एक मजबूत सड़क नेटवर्क भारत के तीव्र आर्थिक सुधार में एक महत्वपूर्ण स्तंभ होगा। आइए अब जानते हैं सड़कों के विकास में क्या क्या चुनौतियाँ हैं। इसमें सबसे पहले शामिल है भूमि की क्षतिपूर्ति की अधिक लागत। इसके अलावा बैंकों और गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों में कम तरलता की स्थिति, वित्त पोषण के स्रोत केवल केंद्र सरकार द्वारा बजटीय समर्थन और उधारियों जैसे स्रोतों तक ही सीमित हैं और वर्तमान में कोविड 19 महामारी के कारण इस लक्ष्य की प्राप्ति में देरी और चुनौतियाँ हैं। आइए अब जानते हैं इस संबंध में उठाए गए कदमों के बारे में। वित्त वर्ष 2021-22 के बजट में सड़क परिवहन और राजमार्ग क्षेत्र के लिए एक लाख अठारह हजार एक सौ एक करोड़ रुपए का परिव्यय निर्धारित किया गया है। आपको बता दें कि ये पैंसठ हजार करोड़ रुपए के अतिरिक्त और बजटेतर संसाधन जुटाने के प्राधिकार से अलग है। राष्ट्रीय अवसंरचना पाइपलाइन में भी सड़क परिवहन को एक प्राथमिकता क्षेत्र के रूप में माना गया है। केंद्र सरकार ने भारतमाला परियोजना के तहत चार हजार चार सौ छियासठ किलोमीटर राजमार्गों का निर्माण किया है। हालाँकि कई माध्यमों से वित्त पोषण अंतराल को कम करने के प्रयास भी किए गए हैं, जैसे सड़क क्षेत्र में 100% प्रत्यक्ष विदेशी निवेश की अनुमति प्रदान की गई है। भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण का अवसंरचना निवेश न्यास यानी इनविट्स जल्दी ही प्रारंभ होने वाला है। नवघोषित विकास वित्त संस्था भी सड़क नेटवर्क विकास के लिए व्यवहार्य ऋण उपलब्ध कराने में एक प्रमुख भूमिका निभा सकती है। आपको बता दें कि भारत में विश्व का दूसरा सबसे बड़ा सड़क नेटवर्क है, जो कि 4.9 मिलियन किलोमीटर है। भारत के सड़क नेटवर्क में राष्ट्रीय राजमार्ग, राज्य राजमार्ग, जिला सड़कें, ग्रामीण सड़कें, शहरी सड़कें और परियोजना सड़कें शामिल हैं। ये सड़क नेटवर्क देश के चौंसठ दशमलव पाँच प्रतिशत माल और भारत के कुल यात्री यातायात का नब्बे प्रतिशत परिवहन करता है। अगली खबर डब्ल्यूटीओ से संबंधित है। अक्टूबर 2020 में भारत और दक्षिण अफ्रीका द्वारा प्रस्तुत किए गए ट्रिप्स प्रस्ताव पर संयुक्त राज्य अमेरिका ने आगे बढ़ने के संकेत दिए हैं। भारत और दक्षिण अफ्रीका ने कोविड 19 महामारी को रोकने, उसके उपचार और उसे नियंत्रित करने के प्रयासों को गति देने के लिए डब्ल्यूटीओ के समक्ष कुछ प्रावधानों में छूट प्रदान करने की मांग प्रस्तुत की थी, जो कि बौद्धिक संपदा अधिकारों को विनियमित करते हैं। बौद्धिक संपदा अधिकारों के व्यापार संबंधी पहलू ट्रिप्स को वर्ष उन्नीस में लागू किया गया था। ये कॉपीराइट, औद्योगिक डिजाइन, पेटेंट और गोपनीय सूचना या व्यापार भेद के संरक्षण जैसे बौद्धिक संपदा अधिकारों पर एक बहुपक्षीय समझौता है। ये सदस्य देशों पर उनके राज्य क्षेत्रों में बौद्धिक संपदा अधिकारों के न्यूनतम स्तर की सुरक्षा और प्रवर्तन सुनिश्चित करने के लिए बाध्यकारी दायित्वों को लागू करके बौद्धिक संपदा संरक्षण में सामंजस्य स्थापित करता है। आलोचकों का तर्क है कि आईपी अधिकार विकासशील देशों में वहनीय टीकों और दवाओं को उपलब्ध कराने में बाधक होते हैं और लोगों को उनके स्वास्थ्य के अधिकार से वंचित करते हैं। जब डब्ल्यूटीओ ने इस छूट को अस्वीकार कर दिया तो अन्य वैकल्पिक उपाय अपनाए गए हैं, जैसे दवा कंपनियों और स्व उपयोग के लिए वैक्सीन की खुराक बनाने की इच्छा रखने वाले देशों के बीच स्वैच्छिक लाइसेंसिंग व्यवस्था। इसके अलावा अनिवार्य लाइसेंसिंग को अपनाया गया है। इसके तहत सरकारी प्राधिकरण को पेटेंट धारक की सहमति के बिना किसी तृतीय पक्ष या सरकारी एजेंसी को पेटेंट किए गए आविष्कार का उपयोग करने की अनुमति प्रदान करने में सक्षम बनाना है। आइए अब नजर डालते हैं कुछ संक्षिप्त किंतु महत्वपूर्ण खबरों पर। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 311 दो। हाल ही में जम्मू और कश्मीर में एक सरकारी शिक्षक की सेवाओं को बिना किसी जांच के समाप्त कर दिया गया था। अनुच्छेद 311 दो सरकारी कर्मचारियों की पद से बर्खास्तगी, निष्कासन या पदावनति से पहले जांच को अनिवार्य बनाता है। हालांकि अनुच्छेद 311 दो सी के तहत पूर्व जांच की आवश्यकता नहीं होती है यदि राष्ट्रपति या राज्यपाल संतुष्ट हों कि राज्य की सुरक्षा के हित में इस प्रकार की जांच करना ठीक नहीं होगा। स्पेशल 301 रिपोर्ट। ये रिपोर्ट विश्व भर के अमेरिकी व्यापार भागीदारों में बौद्धिक संपदा संरक्षण और प्रवर्तन की स्थिति की वार्षिक समीक्षा का परिणाम है। इस वर्ष भारत और आठ अन्य देशों को बौद्धिक संपदा संरक्षण और प्रवर्तन के लिए प्राथमिक निगरानी सूची में सूचीबद्ध किया गया था। पिछले वर्ष भी भारत को इसी सूची के तहत वर्गीकृत किया गया था। इसके अनुसार पिछले एक वर्ष में भारत बौद्धिक संपदा संरक्षण और प्रवर्तन पर अपनी प्रगति में अस्थिर बना हुआ है।
उपभोक्ता विश्वास सर्वेक्षण ये भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा संचालित किया जाता है। कंज्यूमर कॉन्फिडेंस सर्वे सामान्य आर्थिक स्थिति, रोजगार परिदृश्य, मूल्य स्तर और परिवारों की आय तथा व्यय पर परिवारों की संवेदनाओं के संदर्भ में उनसे गुणात्मक प्रतिक्रियाएं एकत्रित करता है। पी एट आई गश्ती विमान। हाल ही में अमेरिका ने भारत को छह पी एट आई गश्ती विमानों की प्रस्तावित बिक्री को स्वीकृति प्रदान की है। पी एट आई एक लंबी दूरी का मल्टी मिशन समुद्री गश्ती विमान है। इसे भारतीय नौसेना के लिए बोइंग द्वारा पेश किया गया है। पी एट आई भारतीय नौसेना के टुपोलेव टी यू एक सौ बयालीस विमानों के पुराने बेड़े को प्रतिस्थापित करेगा। ये भारत के विशाल समुद्र तट और राज्य क्षेत्रीय जल की सुरक्षा के लिए डिजाइन किया गया था। ये पनडुब्बी रोधी युद्ध, सतह रोधी युद्ध, आसूचना समुद्री गश्त और निगरानी एवं टोही मिशनों का संचालन कर सकता है। विटामिन सी। विटामिन सी स्वास्थ्य के लिए एक महत्वपूर्ण पोषक तत्व है। विटामिन सी एंटीऑक्सीडेंट के रूप में शरीर से रिएक्टिव ऑक्सीडेटिव स्पीशीज के रूप में ज्ञात अवांछित पदार्थों के निष्कासन में सहायता करता है। ये शरीर में लौह तत्व को अवशोषित करने में मदद करता है। ये प्रतिरक्षा प्रणाली में वृद्धि करता है। ये घाव भरने की क्षमता में वृद्धि करता है। ये शरीर को कोलेजन, एल कार्निटाइन और कुछ न्यूरोट्रांसमीटर का उत्पादन करने में मदद करता है। ये खट्टे फलों जैसे संतरे, संतरे का रस, मिर्च, स्ट्रॉबेरी, ब्रोकली, ब्रसेल्स स्प्राउट्स, आलू आदि में पाया जाता है। पुतला नाच। हाल ही में यूनिसेफ के सहयोग से असम में स्थित एक ट्रस्ट ने कोविड के संदर्भ में उचित व्यवहार पर व्यापक जागरूकता सृजित करने के लिए पुतला नाच का उपयोग करते हुए तीन लघु चलचित्रों का निर्माण किया है। पुतला नाच असम की धागा पुतली कला है। ये तीन क्षेत्रों में अलग अलग विशेषताओं के साथ प्रदर्शित की जाती है। निचले असम में इसे पुतला भूरिया या पुतला भावना कहा जाता है। ऊपरी असम यानी माजुली द्वीप में इसे शंकर देव द्वारा विकसित अंकिया नाट शैली कहा जाता है। उत्तरी असम में ये विषय और परिधान के मामले में असम के सचल रंगमंच यानी भ्रामयमन से काफी मात्रा में प्रेरित है। मई दिवस। इसे एक मई को अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस के रूप में मनाया जाता है। ये विश्व भर के श्रमिकों और मजदूरों को समर्पित है। ये दिन मजदूरों को उनके अधिकारों के प्रति जागरूक होने के लिए प्रोत्साहित करता है। वर्ष अठारह सौ नवासी में मार्क्सवादी इंटरनेशनल सोशलिस्ट कांग्रेस ने एक विशाल अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शन के लिए एक संकल्प अंगीकृत किया था। इसमें उन्होंने मांग की थी कि श्रमिकों से प्रतिदिन आठ घंटे से अधिक कार्य नहीं कराया जाना चाहिए। इसके बाद ये एक वार्षिक कार्यक्रम बन गया और एक मई को मजदूर दिवस के रूप में मनाया जाने लगा। मई दिवस पहली बार एक मई 1890 को मनाया गया था।
करेन नेशनल यूनियन KNU हाल ही में करेन विद्रोहियों ने थाईलैंड की सीमा के पास सैन्य अड्डे पर कब्जा कर लिया। ये म्यांमार का सबसे पुराना विद्रोही गुट है, जो थाईलैंड की सीमा के पास कैरन या कायन राज्य में रहने वाले निर्जातीय अल्पसंख्यक करेन समुदाय का प्रतिनिधित्व करता है। KNU की सशस्त्र शाखा करेन नेशनल लिबरेशन आर्मी वर्ष उन्नीस सौ उनचास से म्यांमार की सरकार के साथ संघर्षरत है। इसका उद्देश्य उस क्षेत्र में रहने वाले करेन लोगों के लिए आत्मनिर्णय की मांग करना है। आइए अब जानते हैं सुर्खियों में रहे स्थानों के बारे में। लितानी नदी लेबनान। लेबनान की सबसे लंबी नदी लितानी पर कारून झील के तट पर काफी मात्रा में मरी हुई मछलियां बहकर आई हैं। ये आपदा प्रदूषित जल के कारण घटित हुई है। दक्षिण चीन सागर। चीन के विमान वाहक कार्य दल ने हाल ही में दक्षिण चीन सागर में एक अभ्यास किया, जिसे उसने नियमित प्रशिक्षण बताया है। दक्षिण चीन सागर फिलीपींस, वियतनाम, चीन, ब्रुनेई, ताइवान और मलेशिया द्वारा अध्यारोपित क्षेत्रीय दावों के कारण विवादास्पद बना हुआ है। आइए अब आपको बताते हैं कुछ महान व्यक्तित्व के बारे में। गुरु तेग बहादुर। गुरु तेग बहादुर की 400वीं जयंती मनाई गई। वे छठे सिख गुरु गुरु हरगोबिंद साहिब के सबसे छोटे पुत्र थे। वे 10 सिख गुरुओं में से नौवें स्थान पर थे। उनके द्वारा रचित 115 पद्य गुरु ग्रंथ साहिब में शामिल हैं। वर्ष 1675 में गुरु तेग बहादुर को मुगल सम्राट औरंगजेब के आदेश के तहत दिल्ली में फांसी दी गई थी। सत्यजीत रे। सत्यजीत रे एक प्रसिद्ध फिल्म निर्माता, लेखक, चित्रकार, ग्राफिक डिजाइनर और संगीतकार थे। इनकी पहली फिल्म पाथेर पांचाली ने इन्हें अंतर्राष्ट्रीय ख्याति दिलाई। इन्हें वर्ष उन्नीस सौ बयानवे में सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। इस वर्ष Satyajit Ray lifetime achievement award for excellence in cinema का शुभारंभ किया गया है, जिसे भारत के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह इफ्फी में दिया गया है। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ, लेकिन तब तक के लिए vision IAS की पूरी टीम आपसे अपील करती है कि दवाई भी और कड़ाई भी के मंत्र को याद रखें। 18 वर्ष से ऊपर आयु के सभी लोग टीका लगवाएं और अपने और अपने परिवार की सुरक्षा सुनिश्चित करें। लेकिन इसके साथ ही कोविड नियमों का पालन करें, मास्क पहनें, सुरक्षित दूरी बनाए रखें, हाथ और मुंह साफ रखें। और इसके साथ ही vision IAS की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।